अभी पॉनाउंस वाद, चीजिस साहब ने काफी तरशीर से तक्रीबन आदा गंटा उसको पा, रेलेवन पोर्शन, जज्मेंट में बहुत सी बाते हैं जो मुल्क के कांस्टुशन, सेकुलेरिजिम और उनिस्वक्यानवे गाये बगारा बहुत सी बाते हैं लेकिन जो उसका क्रक्स है, उनुने यह तो कहा कि सूट नमबर फोर हम पार्टी डिक्री करते हैं, लेकिन हमारी जमीन जो सूट नमबर फोर डिकी वो पूरी की पूरी उनुने सूट नमबर फाइव के प्लेंटिक को दे दी, यह हच्छ से हम बहुत जादा जिससे डिस्वाइड हैं, क्यों इसने से इंडिया जुके धवन साथ से भी और दूसरे वकीडों से भी उसके बार तैय करेंगे, कि विज़र तु फाइड ए रिवू और लेकिन हमारे प्रपोजल है यह है, क्योंकि इस पर फाइंडिंग जो है, इस पॉइंट पर खास्तों से, वो बहुत ही, नहीं समत्ते कि अंजस्ट है, लेकिर सुप्रीम कोर्ट का जज्जमेंट इसके रहा हमनेशा से कहते रहें, कि हम रस्पेक करते हैं और पूरे मुल्क के रवाम से यही अफील करते हैं, कि वो फीस और टाइंक्विल्टी को मेंटेन रखें, किसी क्रिस्म का कोई पोटेस्ट या कोई एप कि वोटेस्ट हैं, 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 कि वोटेस्ट ह इनर कोट्यार्ड इन विस प्रेंस पर आफ़र्ट जैट्टू है विन गिवन तू अधर साइड इसमें यह हम इसको नई इकूटी बान सकते हैं न जस्टिस बान सकते हैं फिर भी हम इसके बारे में जो कुछ लीगल होगी उसके बारे में टाह करें बाद ज्याद को बताएं आज तो इतने ही हम कहना चाहते हैं कि जो अबजर्वेशन उसमें आये उसके बहुत से ऐसे अबजर्वेशन थे जो जो जिस्टिस ने परणूंस किया जज्जमेंट सुनाया इसके बहुत से अशाजर्वेशन जो मुल्क लिए पाइदेमन्द हो सकते हैं उस तप्मिल में सेकुलर स्क्ट्चर को कायम रखने में ये जज्जमेंट पहीं से जिया तक पुरे मुल्क लिए बजबगार हो सकता है तो हम हर पार्ट को नहीं किर्शाइट कर रहे हैं लेकि कुछ पार्ट उसका जहां पी फाइंडिंग दी गई है खास्तों से जो फाइंडिंग इस बात के ये कहा गिया कि इसके बात की तो एविडेंस मिलती है इससे पहले की एविडेंस नमाज पढ़ने के लिए मिलती है अब मैं इसको किसे और नहीं कह सकता लिखकर ही इस बात को कहूंगा जो कुछ में कहना होगा कि जो चीजे आप रिलाई कर रहे हैं टाइफन थेलर का जो ट्रेवलेर्स अकाउंट रिलाई किया आप में और उस ट्राइफन थेलर के ट्रेवलेर्स अकाउंट में अगर ये लिखा है कि ये मस्जित तीन गुंबत वाली बनाईगी तो मस्जित के लिए अब नमाज पढ़ने का उस वो लिखेगा ये हम इस तक नहीं कर सकते हैं ट्र रेवलेर्स अकाउन में लव फूजा करनेशे लिखा है तो जिस ड्राइफ को अब रलाई कर रहें हैं कि हिंडूओं के विलीव को सपोट करने के लिए उसी ड्राइफ करने को आप मसलमानों के लिए इस्ते स Add Flagल रलाई नहीं कर रहें तो आख ये सब जिनियर वक्रा के मश्वेरे से उनके जज्मिन पर लेने के बाद फिर जो फाइल डिसेजन लेगे, कि रेवी फाइल किया जाएगा या नहीं फाइल किया जाएगा, तो इसलिए आज तब खाली अपनी रायब दे सते हैं, इससे लगता है कि हम चाहिज रेवी फाइल करें, ल उसके लिए कुछ अब्जरवेशन बहुत यूसफुल है, जैसे 1971 के एक को उनुने बहुत कारीफ की, जो अनुनिस्टर का प्रेसर वर्शी पैक्ट है, 91 के जो एक्ट है, जो इसका हमें अंदेशा था, दावाल साब में बहुत स्वाम यार्गू किया था, कि आपके बहुत से सुपीरियर नहीं है, हमारे देश के एकॉलिटी है, यह अब्जरवेशन जो है, यह जाएंगे मुल्क के लिए फाइदे मन अब्जरवेशन से है, जो मुस्तविल में पूरे मुल्क को हलब करेगा, जिक्शिए मेरे सबसे पहला पॉइंट को मैं राश हो गया, कि इनूने शूर डंबर फॉर को भी लिव्टेशन से बार नीमाना, बार ली डिक्री किया, और ऑडarent कोट्यार्ड के बारे में हम्нее ग्रिवांस नहीं है, चुकि आउडर कोट्यार्ड के उत्रा अग्जिसट कर रहा है, इनूने यह कहा, कि इनर कोट्यार्ड में भी, क्यो कि कफजा को एफर सटावं के पहले का एविडेंस में घर וभाइए हिята जो हमारे हम से जो इविडेंज उनने यूज किये है वह सब पर कर रही मस्जिद को और उस मस्तिर कोई पूझा पार्ड के जिकर उसमें अपने हैं तो अब उसी एविडेंच को ज तो में कि रिलाई किया है जिंद्रों की आस्था के तालुक से वही एविडेस्ट तो मुसल्मानों की मस्जिद सो कर रही है तो जब मस्जिद का अग्जिस्टेंस है और मस्जिद किसी और कांतरी नहीं खुद उन्हें माना है कि हां 16 दिसंबर तक नमाज हुई उन्हें माना है कि मस् में तो जब मस्जिद को अबंडम नहीं किया गया था तो फिर जब मस्जिद है तो नमाज वहां तो होगी पूरी से चौदिस के रागुबन भी माने हो तो जब मस्जिद दे नमाज हो रही तो उसको दूसरी कम्मिनटी को दे देना यह हमारे समझ में इंसाफ नहीं है अगया ना आश्चिया याभी कि अन्य क्या होतुति माके से मौ थ़ुग कव कि लिए हिस्च विए चकांटोमतार यह को अनुग का निक यृव हुत है कि दढ़ंग के बात हिन मस्जिद का विदे नहीं हो सकता है हमारी शरीयत किमें मताविक हम मस्जिन किसी को देनी सकते हैं। न हम इसको गिध कर सकते हैं न उसको छेल कर सकते हैं। लेकिन जो बात हमें प्रोट संदा थीश रिक ये मत कइंद बात पूछीर और और यह हमारे व्याई नहीं कहा है कि जो वहाँ पर वाटियन मिला वो 12th century के रिजम्बिल से मीड टेंफिर से रिजम्बिल करता था लेकिन 12th century से लेके और 1528 तक वहाँ क्या रहा है इसके बारे को एविदेंस नहीं है तो ये 300 साल का गैप उन्होंने माना है हमारा ये कहना है कि जज्मिन में जो उन्होंने प्र पुरा पढ़ने के बार हम देखेंगे क्योंकि बुनियाद उनकी है सूर नंबर 5 में प्रेंट एलिगेशन ये थे कि रिक्रमादित के जमाने मंदीर बना रहा है जो इसा मसीख के पराबर 57 साल पहले के जमाना है तो हजार साल पर उस जमाने के ना तो हैसाई की रिपोर्ट पुरा पढ़ने के बार अंदादा होगा कि इसमें क्या चील सी है जो एफरेंट डिरस लगती है दिस हो गई है क्या वजिया है तो अभी नहीं कहता है तो इसलिए हम अभी नहीं कहता हैंगे कि उसके खिलाफ बिरूर फाइल होगा ने कि हमें लगता ऐसा है अबन साब करी करेंगे लगता हमें कि यह फाइल करना वहोगा अभी इस चीज़ पान्च इदी गई है तो जो जो पांच अगर्ड की ज़ीगई आफिए मस्जिद की कोई कीमत नहीं मस्जिद को फरॉफ नहीं किया हमारी मिल्कित नहीं मिल्कित अलला तालक होती जाना उसके बदले में को स्क्राइब कर दोज वह नहीं पर उसका मतलब है कि हमारे जो सब्सक्राइब नहीं तर जमीन जो डिकेटिटर है मस्जिद के लिए जहां पर यूजर था मुझे उसको माना आ गया जाया झाया जो जो राइड बन आप दे सकते हैं लेकिन जहां उनका पजदर नहीं था माना भ वार्ट वार्ट तो यह सब मानने के बाद भी जमीन उनको पूरी देना यह हमारे लियाद से जस्त नहीं है इसी तरह से उसको जस्टिस वो इकृती के टार्श में नहीं समझ पार रहे हैं और अइंदा हम इसके बारे में रिवू के बारे में लिमारशान को उनना फुट कंड लेकिन हमारा राइट जो चला गया है इस जज्वन से उसके लिए हमें जरूर अभी अपने पर छोड़ना नहीं है और हमें उम्मीद है कि हम इसके लिए शायद आपको लगजा है कि इसके बाव को पैसा है यह बिल्कुल हम कुछ नहीं कहेंगे यह चीजे कभी हमने नहीं क है आप समझदी यह वो लोग कहते है दाव वारी बाद जो नहीं मांनते हैं हमने कभी नहीं किसी फैसले को हमने कभी नहीं का दाव का है कुछ पूरी नहीं है अब देते हैं सुप्रीम कोड को पूरी रिस्पेट हमेशा दी आज भी दे रहें जज्मिन से डिसेगरी करना यह हमारा राइट है लेक्ट तो हम उसको डिसेगरी करेंगे रिस्पेट फुली हम कोई चीज यह नहीं कहेंगे कि जो सुप्रीम कोड के विखार को गिराए उसकी करने के लिए हमारा राइट है सुप्रीम कोर्ट में हमारे वकीर हैं मैं चाहूँगा कि वह स्वासा और यह नहीं हमारे वकीर है मैं चाहूँगा कि वह स्वासा और बिरिफ्स करते हैं आप इसमें जाते हैं जिसे यह लगता है कि मैं चाहिए आगे कोई प्रॉब्लम नहीं हूँगी जो उन पर के सुनाया बदा रहा हूं तो वो जो आपको खत्रा लग रहा है जिसे लिए कुछ पोर्शन मुल्क के लिए किसले के साथ नहीं हूं थे लुगत लाइब लुगत लुगते हैं यह लुगते हैं जो आपके आप आपसे let me let me just say a few words please take it that we believed in the constitutional setup of this country we still believe and we would keep believing it we went to the court with all convictions that the court will decide it with all keeping in mind the justice to all the party we have seen the judgment today there may be reservation to the judgment from our side and there are reservations that mr. Jilani has already explained to you that we will examine and we will take appropriate legal records available to us within the framework of law we are not satisfied we are not satisfied we are not satisfied Supreme Court judgment Yes in judgment you said Hindus had proved unimpered possession of the outer courtyards that they have no evidence that Muslims have abandoned the inner courtyards that is the only point of contention that you have in judgment or there are several other points केंएנritब फिर्व सबने सबनालों, इस ये चुट्टिनता थ्लिर्मुट ननु triumph? लुक हो जीन, बेस बैसम वत इमिन के मुट्रा चूता हैं उपक्तिना रिजार उंटों 1049 हैं इवाद इवर्टेट मेंट इन इस प्रशाओंग थाय। इन अविवने हैं। इन अवर्ट पूर्ट एट रहा है। अदियर नियुट रहा है। अजय को अगरे लिए। कर दोड़ी लेग्सार मेरा आप जिवानी है। पर जिवानी भी आप सबसे हिए। आप इंडियन कहने और मुस्लिम बाद नहीं है, बाबर मॉजन इंडेटर, लुटेरा जाफिर, आप उस मस्जिद के इसमा क्यों सब्सक्राइब कर दो है, ऐसा है कि मस्जिद बाबर की नहीं होती है, मस्जिद बनने के बाद अल्ला ताला की हो जाती है, तो बाबर का नाम उ तो भी मस्जिद है, कृष्णी के नाम पर हो तो भी मशिद है, जयर्नमस्थान के नाम उन्याइजद है, मना मको लेना नहीं हो जाए, तो रुट है मस्जिद से हमें तो कहा है, अगर आपको बाबर झ PAC ए gjुज उसका नाम रख दीजे, राम मस्जिद हम बानेंगे, शिवाला मस्जिद है लखनों में, तो हमारा तालब मस्जिद से है, बाबर के नाम से कोई में तालब नहीं है. कि यह बात आपके आने से पहले बात हो चुकिए है वी विल कंसीडर इंडरी क्यूरेटिव पूर्डिशन बाद में होती है हमारे सुप्रीम कोर्ड के लाइयर से बता रहे कि पहले रिवी होता है रिवी मस्ट है अगर रिवी नहीं आप फाइल के डियरेक्ट कियोटी नहीं सकते हैं तो पहले रिवी होगा फिर देखा जाए कि यहां पर हमारे जबियां में दूसरी हमने मुस्किन तन्जीमों के लोगो गुलाया था और इस जॉइंट प्रस का हमस्की थी तो जबाद स्क्रावी के अभी जिलानी साहब ने जो बातें कहीं है उससे हमको पूरा इत् इसके बातों से इत्फाक नहीं है बाद बातें बहुत अहम हैं और उसे मुलक में अमन और हमारे मुलक का जो कॉंस्टिशनल फ्रेमवर्क है उसको मश्बूत करने में मदद मिलेगी लेकिन बहुत सारी बातें और खास्तर पर जो कंक्लूजन है उससे पुरी तरह इत्फाक नहीं है लेकिन बरहाल हम एक सिविलाइस सुसाइटी में रहते हैं जिसमें रूल आफ दी लाग की बड़ी इंपॉर्टन्स है तो हम पहले से हम ये बात कहते रहे हैं कि सुप्रेम कोड और हमारा जूडिशन सिस्टिम फाइनली जो कंक्लूड करेगा उसको हम मानेंगे उस का जायजा ले रहे हैं कि इसमें रिविव पेटिशन या उसके बाद क्यूरेटिव पेटिशन का इमकान है नहीं है और किस तरह दाखिल करना चाहिए इस पर कोई डिसीजन लिया जाएगा तो बरहाल कंक्लूजन यही है कि हम इस पैसले से पुरी तरह मुतमईन नहीं है ल बरहाल जैसा कि हमने अर्थ किया कि हमें हम अंसटिस्वाई हैं जज्जिमेंट से लेकिन यह बात फैसला मुस्लिम परसनल लाबोर्ड और तमाम तन्जीमें इस बात का पहले एलान कर चेकी थी कि जो भी फैसला होगा उसको हम तसलीम करेंगे लेकिन एक बात खास यह है कि में हिंदुस्तान की तमाम अबाम हिंदूों से भी और मुस्लमानों से भी अपील करता हूँ इस बात की कि वो अमन उमान क्याम रखने में एक दूसरे की मदद करें और इस मुल्क में किशी तरह इंतिशार का माहूल नहीं होना चाहिए जो लीगल फ्रेमबर्क में जो कुछ भी पानूनी टीम कारवाई करेंगी उससे आप अधरात को फिर मुत्तला किया जाता रहेंगा देश और दुनिया से जुड़ी सबी प्रमुक खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जोर दबाएं साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले